Hello friends, welcome back to my YouTube channel Debiss Creation. आज मैं 38 इंच ब्लाउज के बैक नेक डिज़ाइन आप लोग के साथ शेयर करूंगी। तो ब्लाउज के लेंथ ले ली हूँ मैं 15.5 इंच, 14.5 इंच तैयार है तो एक इंच प्लस करके 15.5 इंच ली हूँ। 38 का चौथा भाग है साढ़े नौ इंच, उसके साथ डेढ़ प्लस की हूँ तो हो गया इलेवेंथ इंच। शोल्डर ले ली हूँ 7.5 इंच, आर्म होल ली हूँ एट इंच। उसके बाद नेक विड्थ मैं फोर इंच पे निशान लगा के इधर शोल्डर को थोड़ा आधा इंच नीचे डाउन का मतलब डाउन के तरफ थोड़ा कटिंग कर लूँगी। और इसके बाद जो डिज़ाइन कट करूँगी इसके लिए मैं पेपर पेस्टिंग ले ली हूँ, इसके ऊपर कटिंग करूँगी। तो नेक विड्थ मैं ले ली हूँ चार इंच। उसके बाद जो बोट नेक का शेप दूँगी उसके लिए मैं ले ली हूँ तीन इंच पे निशान लगाई हूँ और ऐसे चौकॉन बॉक्स बना लूँगी और उसके बाद बोट नेक का शेप दे दूँगी ऊपर से, ठीक है। तो चलिए हो गया है। फिर बोट नेक के जो शेप दी हूँ उस उधर से फिर नीचे तक दस इंच पे निशान लगाऊंगी और निशान लगाने के बाद ऐसे ही तीन इंच पे ये निशान लगाई हूँ और लगाने के बाद इधर भी एक स्ट्रेट लाइन खींच लूँगी और दस के आधा होगा पाँच इंच, पाँच इंच पे एक स्ट्रेट लाइन खींच के दो बॉक्स निकल जाएगा फिर, ठीक है। उसके बाद फिर ये जैसे मैं शेप दे रही हूँ थोड़ा पान टाइप का, आ, ऐसे जैसे गोलाई करके शेप दे रही हूँ वैसे ही शेप देना है। मैं जो तीन इंच है पूरा नहीं ले रही हूँ, करीब करीब ये दो इंच पे मैं ये गोल को बना रही हूँ। ये जो ड्रा मतलब डिज़ाइन है वो दो इंच के विड्थ पे बना रही हूँ। तो ये बनाना हो गया है। अब बाहर तरफ भी एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी और फिर इसको कटिंग करूँगी। तो पहले अंदर का जो लाइन है इसको कटिंग कर लूँगी, फिर बाहर तरफ का लाइन को ड्रॉ कटिंग करूँगी। तो ये बीच वाले हिस्सा जो है थोड़ा सा मैं इसको पूरा कटिंग नहीं करूँगी, थोड़ा सा जॉइंट रखूँगी और स्टिच करने के बाद फिर वो जॉइंट को कट कर दूँगी। अब बाहर वाला जो लाइन ड्रॉ की हूँ उसके वो वाला ड्रॉ लाइन को कट करूँगी और कट करके फिर पेपर पेस्टिंग का जो कटिंग है उसको निकाल लूँगी। अब ये अस्तर कपड़े के जो सेंटर पॉइंट है उसमें स्ट्रेट लाइन खींच लेना है तो सेंटर निकल जाएगा। अब दोनों तरफ चार चार इंच पे निशान लगाऊंगी और फिर इसको सेंटर के साथ सेंटर मिलाते हुए रखना है और प्रेस करके एक स्टिच कर ली हूँ ताकि बाद में निकल ना जाए। फिर मेन फैब्रिक को मैं इधर कटिंग करके रखी हूँ, मेन फैब्रिक के सीधे वाले पार्ट पीस को रखना है और फिर स्टिच करते जाना है। जो डिज़ाइन ड्रॉ की हो उसके ऊपर से स्टिच करना है। ऐसे धीरे धीरे करके स्टिच करने के बाद आगे आप लोग को दिखाती हूँ।
ये बहुत ही धीरे धीरे और फिनिशिंग के साथ स्टिच करना है, नहीं तो डिज़ाइन बिगड़ जाने की चांस रहता है, तो इसीलिए ये ध्यान दे के फिनिशिंग के साथ स्टिच करना चाहिए। जैसे गोल शेप है वैसे ही घुमाते हुए स्टिच करना है। और ये डिज़ाइन बनने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब देखने में लुक वाइज बहुत ही प्यारा लगता है। तो चलिए स्टिचिंग हो गया है, अब इसको कट कर लूँगी। बीच का जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैब्रिक है एक पैर के मार्जिन छोड़ते हुए आ, बाकी कपड़ा कटिंग कर लूँगी। और कटिंग करने के बाद फिर छोटा छोटा कट लगा दूँगी ताकि आसानी से बैक साइड में ये फोल्ड हो जाए। ये देखिए, ये कट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तो अब इसको पलट के सीधा कर लूँगी। पहले कोना, सभी कोना को निकाल लेना है, उसके बाद बाकी कपड़े को ऐसे पलट देना है। ये देखिए कितना अच्छे से पलट गया है कपड़ा। और फिर इसको उल्टा करके स्टिच लगा लूँगी। नेक के जो डिज़ाइन है उसके ऊपर से पहले स्टिच करना चालू करूँगी, फिर धीरे धीरे स्टिच करते हुए चारों तरफ से स्टिच करके मेन फैब्रिक के साथ अस्तर कपड़े को अटैच कर लूँगी। तो आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए। जिन लोग मेरे चैनल पे आज नए हैं मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए इस तरह के नए नए डिज़ाइन देखने के लिए। और वीडियो मतलब ये वीडियो में जो डिज़ाइन दिखा रही हूँ ये अच्छा लगे तो आप लोग एक तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए ऐसे धीरे धीरे करके स्टिच कर लेना है। इसमें आप लोग पेपर बिना पेपर पेस्टिंग के भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन पेपर पेस्टिंग यूज़ करने से डिज़ाइन अच्छे से आ, मतलब पूरा उभर के दिखता है और बाद में क्या है डिज़ाइन फैलता नहीं है। जैसा डिज़ाइन आप लोग बनाएंगे कपड़े में वैसा ही रहेगा। ये हो गया है मेरा स्टिच करना। आप दोनों साइड से मैं इसको जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कटिंग कर लूँगी। नीचे साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कटिंग नहीं करूँगी। अब दोनों साइड से मैं सेंटर पॉइंट से साढ़े चार इंच के गैप में चार इंच के लंबाई में टक्स लगा लूँगी। दूसरे साइड से भी टक्स लगा लूँगी। और टक्स लगाने के बाद नीचे साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मैं रखी थी इसको डबल फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी। अभी मैं स्टिच कर लूँगी, बाद में इसमें मैं तुरपाई करूँगी। अगर लेस यूज़ करेंगे तो इसमें और तुरपाई की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप लोग स्टिच कर सकते हैं।
ये हो गया है स्टिच करना। अब ये जो गैप है, ये देखिए जॉइन के जगह में गैप है, इधर से सुई धागा के मदद से इसको ये बटन ले ली हूँ गोल्डन कलर का और इसको स्टिच करके अटैच कर दूँगी। ये देखिए फिर दूसरे जो गैप है उसमें भी ऐसे ही सेम प्रोसेस से आ, ये बटन को मैं अटैच करूँगी। और फिर नीचे जो गैप नहीं है लेकिन नीचे का जो जगह है इधर भी एक तो बटन अटैच कर दूँगी। आप लोग चाहे तो दो ही बटन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इधर तीन बटन यूज़ की हूँ। ठीक है, तो मेरा डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है। तो आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए। जिन लोग मेरे चैनल पे आज नए हैं मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए इस तरह के नए नए डिज़ाइन देखने के लिए। तो आज के लिए यह तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे नया डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.